पहला महा उपाय जानिए। क्या जेब में पैसे की कमी रहती है? मंगलवार के दिन सुबह नहाने के बाद बड़ के पेड़ का एक पत्ता जो पेड़ से गिरा हुआ हो, साफ पानी से धो लीजिए। पत्ते को कुछ देर हनुमानजी की प्रतिमा के सामने रखें। इसके बाद इस पर केसर से श्रीराम लिखें। अब इस पत्ते को अपने पर्स में रख लें। इस उपाय से आपके पर्स में बरकत बनी रहेगी। जब ये पत्ता पूरी तरह से सूख जाए तो इस पत्ते को नदी में या कहीं पर भी आप साफ जगह पर छोड़ दें और इसी प्रकार एक नया पत्ता अभिमंत्रित कर कर पर्स में रख लें।